Yuva Tarang तरंग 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 Yuva Tarang.
यीशु बुलाता तुम्हें, यीशु बुलाता तुम्हें, बड़ी चाह से तुमको बाहों में लेने यीशु बुलाता तुम्हें, यीशु बुलाता तुम्हें, यीशु बुलाता तुम्हें, बड़ी चाह से तुमको बाहों में लेने यीशु बुलाता तुम्हें। दुख की गहराइयों में देगा शांति तुम्हें, दुख की गहराइयों में देगा शांति तुम्हें। सोच समझ कर उसे निहारो, आनंद अनोखा देगा तुम्हें। यीशु बुलाता तुम्हें, यीशु बुलाता तुम्हें, बड़ी चाह से तुमको बाहों में लेने यीशु बुलाता तुम्हें।
मेरे प्रिय युवा भाई बहनों, आप सभी को जय यीशु। मैं आपको बधाई देता हूँ कि आप इस कार्यक्रम से जुड़े हुए हैं और अनुरोध करता हूँ कि इस कार्यक्रम से जुड़े रहें। ये ठंडी का मौसम है और कभी-कभी ये भी हो सकता है कि हमारे आध्यात्मिकता में भी ठंडी आ जाए, हमारे मन और हृदय में भी ठंडी आ जाए, हमारे शरीर में आलस्य आ जाए। इस समय हमें अपने आप को ज़्यादा जागरूक रखने की आवश्यकता है। हमारा जीवन एक संघर्ष है। जीवन जहाँ कहीं भी हो कठिन है और एक संघर्ष है। सबसे पहले सत्य को जानना जरूरी है। मैंने देखा कई छोटे भाई बहन, कई युवक युवतियाँ अपने जीवन में छोटी मोटी विफलताओं में टूट जाते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए, कभी हिम्मत नहीं हारना चाहिए।
हमें प्रभु की शक्ति पर भरोसा रखना है, प्रभु के पवित्र वचनों का प्रकाश पाना है। जब जीवन में हम लोग भ्रमित हो जाते हैं, उन सारे क्षणों में प्रभु के पवित्र वचन का प्रकाश हमें मार्ग दिखाएगा। प्रभु यीशु ने अपने शिष्यों को अपने पास बुलाया। प्रभु ने कहा, आओ और देखो, जिसके बारे में आज आप वचन सुनेंगे। और जितने लोग यीशु के पास गए और देखे, उनके साथ रहे, वे उनके शिष्य बने, उनके साथ हो लिए। प्रभु ने आपको भी ये मौका दिया है कि आप भी प्रभु का वचन सुने हैं, प्रभु को कुछ हद तक अनुभव किए हैं, ताकि आप भी जीवन भर प्रभु के साथ जुड़े रहेंगे और प्रभु के साथ बहुत फल उत्पन्न करेंगे। ध्यानपूर्वक वचन को सुनेंगे।
यीशु में मेरे सभी युवा साथियों, आप सभी को जय यीशु। मैं आज आप लोगों के सामने बुलाहट के विषय में अपनी बातों को रखने जा रहा हूँ। पिछला सप्ताह वर्ष का दूसरा रविवार, जिसे हम बुलाहट का रविवार भी कहते हैं, हमारे लिए अपने बुलाहट पर मनन चिंतन करने का एक अवसर था। वहीं के दो वचनों को लेकर मैं अपनी बातों को रखूँगा और यह बात विशेष रूप से उन सभी युवा भाई बहनों के लिए है जो अभी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और परीक्षा के बाद अपने जीवन को प्रभु की सेवा कार्य के लिए समर्पित करने की योजना बना रहे हैं। बुलाहट क्या है, इसका तात्पर्य क्या होता है, जिसे हम अन्य शब्दों में शिष्यत्व कहते हैं, जो प्रभु की सेवा कार्य के लिए अपने आप को समर्पित कर देते हैं। इसका तात्पर्य यह है कि हम अपने दैनिक जीवन में ईश्वर की प्रेमपूर्ण उपस्थिति को खोजते हैं, उसकी तलाश करते हैं और उसका प्रति उत्तर देते हैं। यहाँ पर साफ-साफ शब्दों में मैंने कहा कि ईश्वर की प्रेमपूर्ण उपस्थिति को खोजना, तलाश करना और उसका प्रति उत्तर देना है। हम जानते हैं जब ईश्वर का विधान मनुष्य के जीवन में पूरा होता है तो ईश्वर अपने पुत्र को हमारे बीच में भेजता है, उस मुक्तिदायी योजना को हमारे बीच में पूर्ण करने के लिए। और प्रभु लगातार तीन वर्षों तक घूम घूम कर ईश्वर के राज्य की घोषणा करते हैं और उसकी घोषणा करते हुए वे मनुष्यों का सहयोग पाते हैं।
निरे मनुष्यों का सहयोग ईश्वर के राज्य की घोषणा के लिए उन्हें मिलता है। अब वही राज्य की घोषणा करने के लिए यीशु और ईश्वर हमें बुलाते हैं कि हम उसी स्वर्ग राज्य की घोषणा करने के लिए अपने आप के जीवन को प्रभु में समर्पित करें। समर्पित जीवन जीने के लिए सबसे बड़ा कार्य होता है अनुभव का। यदि हमारा अनुभव प्रभु के साथ में अच्छा होता है, गहरा होता है, तो हम उसकी बुलाहट को पहचानने लगते हैं। सामुएल के ग्रंथ अध्याय तीन वाक्य संख्या तीन से लेकर उन्नीस के बीच में हम सामुएल की बुलाहट के बारे में पढ़ते हैं कि सामुएल को जब उसकी माँ मंदिर में सौंप देती है, वहाँ पर छोड़ देती है प्रभु के सेवा कार्य करने के लिए, तो प्रभु अपने कार्य को करने के लिए उसे बुलावा देता है। प्रभु उसे कहते हैं सामुएल, सामुएल। वह प्रभु के संदूक के सामने सोते हैं और वहाँ से उठकर एली के पास जाते हैं और कहते हैं, महोदय, क्या आपने मुझे बुलाया है? और यही घटना तीन बार होती है और एली उससे कहते हैं कि मैंने नहीं बुलाया है, आप जाकर आराम कीजिए। यहाँ पर हमारे लिए सोचने वाली बात है। वचन में हम पढ़ते हैं सामुएल प्रभु से परिचित नहीं था। वचन क्या कहता है? सामुएल प्रभु से परिचित नहीं था और परिचित नहीं होने के कारण में उसके साथ में उसका कोई भी अनुभव नहीं था और इसी कारण से वह प्रभु की बुलाहट को समझने और उसका प्रति उत्तर देने में असमर्थ था। जब एली को पता चल जाता है कि ईश्वर उसे बुला रहा है, यह ईश्वर की योजना है, उसे बुलाहट मिल रही है, तब वह कहता है कि जब अगले बार प्रभु तुझे पुकारेंगे तो कहना, हे प्रभु बोल, तेरा सेवक सुन रहा है। और जब तीसरी बार सामुएल को प्रभु बुलाते हैं तो वह इन्हीं शब्दों के साथ में वह प्रभु को स्वीकार करते हुए उसका अनुभव लेता है। और हम आगे वचन में पढ़ते हैं जहां पर वचन कहता है, सामुएल बढ़ता गया, प्रभु उसके साथ रहा और उसने सामुएल को जो वचन दिए थे उनमें से एक को भी मिट्टी में नहीं मिलने दिया। जैसे जैसे उसने प्रभु को स्वीकार किया, अपने अनुभव को गहरा किया, वह प्रभु के लिए समर्पित हो गया, वह ईश्वर की योजना के लिए समर्पित हो गया। और यही कारण था कि हर समय, हर क्षण वह अपने जीवन में ईश्वर की योजना को पूरी करता है। और इसलिए हम कह सकते हैं कि बुलाहट का तात्पर्य यह है कि अपने दैनिक जीवन में ईश्वर की उपस्थिति को खोजना, उसको ढूंढना, समझना, जानना और उसका प्रति उत्तर देना। जैसे कि मैंने पहले कहा था कि जो शिष्यत्व है वह अनुभव के द्वारा प्राप्त होता है और इस अनुभव को किसी भी सिद्धांत के द्वारा या किसी भी प्रकार के स्पष्टीकरण के द्वारा हम सिद्ध नहीं कर सकते हैं। यह एक व्यक्तिगत अनुभव है जिसे हम ईश्वर में प्राप्त करते हैं और जब उस अनुभव को लेकर हम अपने जीवन में आगे बढ़ने लगते हैं तो ईश्वरीय योजना हमारे जीवन में पूर्ण होती है। हमारे सामने एक बहुत अच्छा उदाहरण है जिसे हम संत यूहन्ना के सुसमाचार अध्याय 3 वाक्य संख्या 35 से लेकर 42 के बीच में पढ़ते हैं। यूहन्ना बपतिस्ता अपने साथ रह रहे शिष्यों को यीशु के बारे में बताता है और जब शिष्य यीशु के बारे में सुनते हैं तो उनके बारे में जानने के लिए वे लोग प्रभु के पास आते हैं। प्रभु उन्हें पूछते हैं कि तुम क्या चाहते हो, तुम किसे ढूंढ रहे हो? तब शिष्य कहते हैं कि प्रभु आप कहाँ रहते हैं? प्रभु प्रत्युत्तर में कहते हैं, आओ और देखो। यह प्रभु का निमंत्रण था अपने अनुभव को उन शिष्यों के साथ साझा करने में। और जब प्रभु अपने अनुभव को उन शिष्यों के साथ साझा करते हैं, वे प्रभु को भली-भांति जानते हैं। वे प्रभु की बुलाहट को स्वीकार करते हैं। ना केवल प्रभु की बुलाहट को स्वीकार करते हैं, बल्कि एक माध्यम बनते हैं अन्य लोगों को प्रभु के साथ और प्रभु के सानिध्य में लाने का, जिसे हम सुसमाचार में आगे पढ़ते हैं। तो यहाँ पर दो मुख्य बातें हमारे सामने हैं। पहली बात है कि शिष्य बनने के लिए हमारे पास अनुभव की जरूरत है। हमारा अनुभव जितना गहरा होता है, प्रभु के साथ में हमारा रिश्ता उतना ही मजबूत होता है। दूसरा महत्वपूर्ण बात है कि हम किस प्रकार से दूसरे लोगों के लिए माध्यम बन सकते हैं प्रभु का अनुभव लेने में। हम लोग सामुएल के ग्रंथ में पढ़े जहां पर नबी एली सामुएल के लिए एक माध्यम बनता है प्रभु के बुलाहट को स्वीकार करने के लिए। वह उसे स्वीकार करता है, अपने जीवन में उसे अंगीकृत करता है और प्रभु के कार्य को वह अपने संपूर्ण जीवन में पूरा करता है। हम संत यूहन्ना के सुसमाचार में हम पढ़ते हैं जहां पर यूहन्ना बपतिस्ता, जिसका अनुभव गहरा था और जो प्रभु के विषय में साक्षी दे रहा था, वह अपने शिष्यों को उस अनुभव को प्राप्त करने के लिए एक माध्यम बनता है और शिष्यों को उनके पास भेजता है।
हम में से भी हर एक लोग एक माध्यम है। कहीं ना कहीं हम प्रभु के उसी अनुभव को एक दूसरे के साथ बांटते हैं। आज जरूरत है कि हम अपने छोटे भाई बहनों और नवयुवक युवतियों को हम प्रोत्साहित करें, हम उन्हें उत्साहित करें उस अनुभव को अपने जीवन में गहराई से प्राप्त करने के लिए, उस अनुभव का हिस्सा बनने के लिए और उस अनुभव को लेते हुए अपने आप के जीवन को समर्पित करने के लिए। जब यूहन्ना अपने शिष्यों को प्रभु के पास भेजते हैं तो प्रभु का बुलाहट उनके लिए मिलता है और वे पूरे दिन उनके साथ रहते हैं। यहाँ पर रहना शब्द का तात्पर्य बहुत गहराई है। रहना शब्द हमारे लिए अपने रिश्ते को, अपने प्रतिबद्धता को, अपने प्रत्युत्तर को गहराई में लेकर प्रभु के साथ जोड़ने से है। शिष्य लोग संभवतः जाकर प्रभु के अच्छे कार्यों को देखा, उनके गवाही बने, उनको जानने का, सुनने का और समझने का अवसर मिला और उसी अवसर को प्रभु अपने शिष्यों को देते हुए कहते हैं, आओ और देखो। आज जरूरत है हम में से हर एक लोगों को प्रभु के उसी अनुभव को बांटने के लिए, प्रभु के उसी अनुभव को अपने नव युवक युवतियों के जीवन में साकार करने के लिए, उन्हें मदद करने के लिए। जैसे ही वे अपने जीवन में उस अनुभव को प्राप्त करते हैं, वे एक अच्छे प्रभु के शिष्य बन जाते हैं। आज हम भारतवर्ष के एक महान संत, संत जोसेफ वास का पर्व दिवस मना रहे हैं। उनके जीवन की दो बातें महत्वपूर्ण हैं। वे सबसे पहले तो बहुत ही धर्मी थे, विश्वासी थे, अपने विश्वास के बहुत पक्के थे, जिसे उसने अपने परिवार के माध्यम से पाया था। दूसरा था, यूखरिस्तीय संस्कार में उसका विशेष महत्व था। वे लगातार यूखरिस्तीय संस्कार को लोगों के सामने लेकर जाते थे और पाप स्वीकार सुनते थे। और यही बात हमारे जीवन में भी लागू होती है और यही कार्य हमको प्रभु में अपने अनुभव को गहरा बनाने के लिए मदद करती है।
आजकल हम देखते हैं कि हम लोग मिसा पूजा जाना छोड़ दिए हैं। जब से ऑनलाइन व्यवस्था आई कोरोना काल से, बहुत सारे युवक युवतियाँ कहते हैं कि हमको जाने की ज़रूरत नहीं है, हम ऑनलाइन ही प्रभु के वचन को सुन लेते हैं, मिसा पूजा में भाग ले लेते हैं। बहुत सारे लोग प्रार्थना में नहीं जाते हैं, बहुत सारे लोग Retreat में नहीं जाते हैं, और जब इन अवसरों में वे अपने आप को विलग कर लेते हैं तो हम कैसे कह सकते हैं कि वे अपने अनुभव में ईश्वरीय अनुभव को लेकर आएँगे? संभवतः संसार की भागदौड़ में और जितने भी उपकरण इस संसार में अभी तकनीकी के द्वारा प्राप्त हुए हैं, उनके उपभोग में हम इतने खो गए हैं कि केवल हमारे पास में उन्हीं का ही अनुभव रह गया है। हमारे पास में ईश्वरीय अनुभव को लेने के लिए, उसे महसूस करने के लिए कोई भी अवसर नहीं बच पाता है। हम बहुत अधिक व्यस्त हो गए हैं। हमें चाहिए कि हम अपने व्यस्तपूर्ण जीवन को थोड़ा विराम देकर अपने दैनिक जीवन में प्रभु का अनुभव लें। सामुएल की भांति हम प्रभु के वचन को स्वीकार करने और उसे सुनने में हम समर्थ हो पाएँगे। यूहन्ना के शिष्यों के भांति हम प्रभु के पास जाकर प्रभु के अनुभव को जीने और उसके लिए अपने आप को समर्पित करने के लिए हम वचनबद्ध हो जाएँगे। तो मेरे प्रिय युवा साथियों, हमें चाहिए कि हम प्रभु में अपने अनुभव को लगातार गहरा बनाते जाएँ और यह अनुभव हमें हमारे विश्वास में हमें मजबूती देगा, हमारे जीवन शैली को सुधारने में हमें बल देगा, हमारी सोच विचार में निपुणता को लाने के लिए और दिव्यता को लाने में हमें मदद करेगा। और इस तरह से हम पवित्रता की ओर आगे बढ़ते हुए ईश्वर की राज्य को लो, अन्य लोगों तक पहुँचाने के लिए हम अपने आप को समर्पित कर पाएँगे। तो आइए हम जीवन के हर एक अवसर पर लगातार प्रभु को अनुभव करें और दूसरे लोगों के लिए भी अनुभव करने का एक अच्छा माध्यम बने। आप सबों को जय यीशु।
आइए हम प्रार्थना करें। अपनी आँखें बंद कीजिए। दयालु प्रभु, मैं तुझे धन्यवाद देता हूँ इस समय के लिए। इस समय अपने छोटे भाई बहनों को तेरे हाथ में समर्पित करता हूँ, अपने बेटे बेटियों को तेरे हाथ में समर्पित करता हूँ। विशेष करके जो घायल हैं, जो टूटे हैं, जो जीवन में विफलताएँ अनुभव करते हैं, प्रभु उन पर दया करना।
युवावस्था बहुत कठिन है यीशु। इस अवस्था में लोग बहुत जल्दी टूट जाते हैं, भावुकताएँ बहुत मजबूत रहती हैं, इसीलिए बहुत जल्दी टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं। मैं उन सारे भाई बहनों के लिए प्रार्थना करता हूँ जो टूटते हैं, निराश हो जाते हैं, उनको तू सहारा देना, उनको अपने करीब बुलाना, कहना कि आओ देखो मेरे साथ रहो, मैं तुम्हें सामर्थ्य दूँगा, मैं तुम्हें सहारा दूँगा, मैं तेरे साथ रहूँगा। प्रभु यीशु एक एक भाई बहन को, एक एक छोटे बेटे बेटी को तेरी इस आवाज को सुनने की कृपा देना। सिर झुकाइए। सर्वशक्तिमान परमेश्वर पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा आपको आशीर्वाद प्रदान करे। आमीन। जय यीशु।
आँसू मिटाता तेरे, रक्षा करेगा तेरी। आँसू मिटाता तेरे, रक्षा करेगा तेरी। अपनी आँखों की पुतली जैसे सच्ची सुरक्षा देगा तुम्हें। यीशु बुलाता तुम्हें, यीशु बुलाता तुम्हें। बड़ी चाह से तुमको बाहों में लेने यीशु बुलाता तुम्हें, यीशु बुलाता तुम्हें, यीशु बुलाता तुम्हें। बड़ी चाह से तुमको बाहों में लेने यीशु बुलाता तुम्हें, यीशु बुलाता तुम्हें, यीशु बुलाता तुम्हें।